सुबा सुबा ले शिव का नाम कर ले बंदे ये शुब काम ओ नमा शिवाई ओ नमा शिवाई शिव महापुरा शिव महापुरा शिव की शिव शक्त की भक्त और भक्त की ये कथा महापुरा शिव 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 महापुर आशुतोष नीलकंठ शंभु अबिनाशी गंगाधर महादेव जो है गैलाशी आशुकोष नील कंट शंभू अभिनाशी दंगाधर महादीव जो है देलाशी शिव का बस नाम ही भक्ति और ध्यान ही कर दे कल्यार शिव महा पुराई शिव महा पुराई शिव महा पुराई सबतर्शियों का अनुरोध स्विकार करके हिमालय राज अपने कुल गुरू महर्शी गर्ग को अपने भावी जामाता शिव शंकर के पास निमंत्रन हेतु भेजते हैं उधर तारकासुर को जब शिव पार्वती विवाह की तयारियों का पता चलता है तो वो इस विवाह में बाधा डालने के लिए हिमालय तथा कैलाश पर आक्रमन का निश्य करता है उसी समय दैत्य गुरू शुक्राचार प्रकट होते हैं तथा अपने प्रभाव का प्रयोग करके तारकासुर को इस सर्वनाशी कृत्य से रोप देते हैं अंत में लंबे समय से प्रतीकशित शिव पार्वती विवाह का शुव महूर्थ आही जाता है शिव शंकर दूलहा बनकर पार्वती को ब्याहने के लिए भरात लेकर हिमालय प्रासाद पहुँचते हैं वर राजा शिव का अनुपम रूप देखकर हिमाले प्रासाद में पधारी नारियां हर्ष से गदगद हो जाती है परंद महारानी मैना के मन से शिव के प्रतिशंका अभी तक निर्मूल नहीं हुई थी इसी शंका को जग जोरने के लिए वर राजा रूपी शिव महारानी मैना को बहयानक भूतनाथ रूप की जलक दिखा कर भैभीत तथा ब्रहमित कर देते हैं तब ही ब्रहमा जी भगवान विश्ण तथा देवगणों सहित वहां पहुँचते हैं तथा महारानी मैना को समझाते हैं कि शिव का जो रूप उन्होंने देखा था वो उनके मन की शंकाओं का ही प्रतिविम्ब था जब सब के आग्रह पर महारानी मैना उत्सुक मन से वर्राजा शिव के पास आरती लेकर स्वागत हेत पहुँचती हैं तो उनका विमुध कारी रूप देखकर उनका हिदय हर्ष से खिल उड़ता है कर दो उनका है मंगलं प्रिष्भद्वजा मंगलायतनो शिवाह ओम साम्ब सदाशिवाय नमाह माते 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 हख्वाद मोले नात्की तो माया शभाइदम। ओम् स्वस्ति नौमि मीता मस्तिना बगार् स्वस्ति देव्या दिति गर्वना स्वस्ति पूशा असुनो दधातुना स्वस्ति ज्यावा पिछिवी सुचेतुना स्वस्ति मित्रा बरुना स्वस्ति पक्ते बेवती स्वस्तिन इंद्रस्टाग्निष्ट स्वस्तिनो अधिते क्रिभी स्वस्ति मन्था मनुचारे मसूर्या चंट्रमसाविवा ओम पाद्यम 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 पादिग्रस्तामी जलं समर्पयामी स्वस्ति पाद्यम पाद्यम ओम समञ्जन्तू रिष्टे देवा स्वस्ति जयानिनो सम्मातरिष्वा सम्धाता समभेष्टी दधातु नो ओम अमोहम अस्मी सात्वम सात्वम स्वस्त्यमोहम सामाहम अस्मी रिक्वं जयौरहम विधिविंक्वं तावेव विवहाबहैं सारेतो दधाबहैं प्रजांप्रजनयाबहैं उत्रांबिंदाबहैं बहून से तन्तु जरडश्चया संप्रियो रोटिष्णो सुमनस्यमानों ओम सरदस्वधी प्रेदम अवसुभगे वाजिनीवती यांपा विष्वष्य भूतस्यत्या यामस्यावत्रगा यश्यामोतां तमवःष्यां विष्वमिधं जगा तामध्यगाथां गाष्या नियास्दुना मुत्रमं जशा ओम गुद्यमक्रे पर्यवां सुर्यां वर्दुनासा उनापतिप्यो जायंदा अग्रे प्रजयासा ओम सन्यापिषिग्यापति लोकं यतियमपधिच्यामयस्टा कन्या उतत्वया वयंधारा अधन्या इवाति प्राहे महित्रिशा ओम कमो हम अस्मी सात्वं सात्वं अस्मो वहं सामाह मस्मी रिक्वं जोरहं कितिविंप्वं तावेव विवहा वहई सरारे तो जधा वहई स्रजांप जनया वहई पुत्रान विन्दा वहई वहून तेसं तुझार रश्कया संप्रियो रोचिष्णो सुमनस्यमानो अगवान भोले नाथ की जै शिवशक्ति शिवा की जै आनंक्ति क्रिंक जन्यान विंगिंक्ति शिवशक्ति शिया सकत्या विव्शक्ति सुम्हर्यमस्येद Kr openings to the प्रचोदयान्ताम् पावमाने त्रिजानाम् आयो प्रानम् प्रजाम् पर्शों पिर्षिं जडिनं रम्म वर्चसाम् अगवान बोले शंकर की जे बाता पार्वती की जे अगवान बोले शंकर की जे हाँ शिव पार्वती विवा संपन्द हो गया हम कुछ नहीं कर सके हाँ सोर्परशासन करने वाले महाशक्ति शानितार का सुर्की शक्ति धरी की धरी रहे गई अब हमारा काल उपन्द होने वाला है और हम हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं हम विवश है असुर राज शे पार्वती के विरोध हम कुछ नहीं कर सकते चुप रहो आसुर होकर कहते हो कुछ नहीं कर सकते ये कहते हो ये तुम्हेल अच्चा नहीं आई हाँ हम कुछ नहीं कर सके केवल दैत्य गुरु शुक्राचारिय के आदेश के कारण परन्तों अब ऐसा लगता है कि दैत्य गुरु हमारे लिए कुछ नहीं करेंगे आप सत्य कह रहें दैति राज बुरु शुक्राचारे का आश्रे छोड़कर अब हमें ही कुछ करना होगा हाँ हम यही सोच रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए हम ग्रोध की जॉला में चले जा रहे है मैं असूर शिक्र बताओ अपने काल को उत्पन होने से रोपने के लिए हमें क्या करना चाहिए असूर राज हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे चार और असूरों का आतंग फैल जाए संपूर्ण स्रिष्ठी हाँ कार कर उठे इस सिर्षिव और बार्वधी के मिलाप में बादा अवश्य उत्पन होगी भाया असूर हमने आट अहास क्यों किया हाँ शमा चाहता हूं असूर राज मेरी समझ में कुछ नहीं आया हम तुभारे परावश से सहमत है हमें ऐसा आतंग फैलाना होगा कि देव अपना देवत्व तथा मानव अपनी मानवता फूल जाए चारो और असूरों का प्रभाव फैल जाए सभी हमारे भैसे विवशो कर आसूरी वृत्ति अपना ले हम इसके लिए प्रस्तुत हैं देप्टियो स्वामे आग्या कीजे हमें क्या करना होगा असूरी विरो एक बाद भली भाती समझ लो हम वृत्तियो से निर्भय हो चुके हैं हम देवताया मनुष्य की भाती कायर नहीं जो मृत्तियो से डर कर इधर उदर भागते भी नहीं कदा भी नहीं असूराज आपके भैसे तीनों लोग थर-थर कामते भी आप जो चाहें वो करतकते हैं असूराज हाँ हम चाहते तो शिव से विवाह की काम ना करने वाली हिमालय पुत्री पारवती का हरण करके उससे शिव का मिलन नहीं होने नेते हम चाहते तो शिव पारवती विवाह में ऐसा भयानक विक्नूत बढ़ा करते के विवाहं असंभा हो जाता परंतु दैत्य गुरु शुक्राचारिय ने हमें बार बार रोका आप सत्त कह रहे हैं। द्ढैत्य गुरु शुक्राचारिय हमारे इस कारे में बाधक बने चाहेंगे वही करेंगे हाँ अवश्य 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 असुराज बोलो परमपराक्रमी तारकासुर की है यदि बेरा काल बनकर शिव पुत्र उत्पद्ध होता है तो होता रहे अब हमें वृत्यू का तरीख भी भई नहीं रुत्यू से पहले संसार में तारकासुर असुरों का सामरा जस्थापित करेगा ताकि असुर सवसुर्टी के रक्षक तारकासुर का नाम असुर जाती में अमर हो जाए असुरों के गौरों की रक्षा केवला आप ही कर सकते हैं असुर राज हाँ समस्ता असुरों को हमार आदेश है कि वो स्वर्ख तथा पृत्वी पर वाई के समान भेल जाए बेउताओं तथा मनुष्य को असुरों का दास बन्ने पर विवश करे और जो भी असुरों की आधिंता स्विकार न करे उसे सवाप कर दो आप के अदेश का मानल होगा दो ऐसा ही होगा असुर राज हम ऐसा ही करेंगे नेति राज़तार का सुर्की जे असुर राज़तार का सुर्की जे मठल नेसी जेड़तार का सुर् necess करे जेड़तार करे दüng मकली करेंगे राज़तार का सुर्की जे राज़तार का सुर्णी जे, विवश करेम है पर जेड़ताब्र मकांतार है कर दूर प्रिश्टी पालक भगवान विष्णू की जय हो पधारियो मुनिवर, पधारियो देवराज, प्रडाम माते, प्रभू, जब जब विप्दा आती है, आपकी श्रिण में आने के अत्रिक्त कोई उपाय नहीं सूस्ता, तार का सुर्खात्याचार असे हो गया है, देवर्शी, अधर मन्याय तता अत्याचार के दवन के लिए, मैं सदेव तत पर रहता हूँ, किन्तुतार का सुर्ख के संदार्व में, मैं विविश हो मुनिवे, आप तो स्रिष्टी के पालन करता है, प्रभू, आपको विवश्टा कैसे? प्रभू, सिष्टी कल्यान, तधा देवताओं की रक्षा का उपाय, आपके अत्रिक कौन कर सकता है? देवर्शी, शिव पार्वती विवा के पश्चाद, अपने मृत्यू समी बाते देख कर भी, तार्का सुर्ख के अध्याचारों में कोई कमी नहीं आई? अध्याचारों में कमी नारायन नारायन माते शिर्व पार्वती विवा की परशात्तु वो और भी भैंकर हो गया है पित्वी वास्विय पर उसके अध्याचारों की कोई सीमा ना रही चारों और त्राही त्राही हो रही है शिरिहरी, माता शक्ति के पार्वती के रूप में अफ्तिरित होने से लेकर अब तक, क्या-क्या बाधाय नहीं आई? शिव पार्वती विवाक ये पश्चात, हमने सोचा था, शिव पुत्र उत्पन्ध होकर दुष्ट तारकासुर का संगहार करेगा प्रभू? परंतु माती, अब ऐसा प्रधीत होता है, कि शिव पुत्र उत्पन्ध होने से पहले ही, आशुरी शक्तियों का तिरों लोग प्राधिपत्थी हो जाएगा ब्रमदेव की वर्दान के अनुसार, तारकासुर के अंत का एक मात्र विकल्प है